प्रदेश आक्टिव केसिस में देश में सातवे नंबर से भैतर स्थिति में होकर ग्यारवे नंबर पर आ गया है परंतु कोरोना का स्वरूप कब क्या रूप ले ले इसलिए हमें संभल कर चलना होगा मुख्य मंतरी श्री श्रीश वराज सिंग चोहान कोरोना नियंतरन के संबंद में आज कोविट प्रभारी मंतरियों कमिशनर कलेक्टर्स पुलस महानरिक्षक पुलस अदिक्षक एवं जिले में क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रूप के सदस्यों से वर्च्वली चर्चा कर रहे कोरोना नियंतरन के लिए सतना जले के प्रभारी मंतरी श्री राम खेलावन पटेल कलेक्टरेट सतना के एन आइसी कक्ष से मुख्य मंतरी की वीडियो कॉन्फरेंसिंग में शामिल हुए इस मौकी पर पुलस अदिक्षक धरंबीर सिंग, आयुक्त नगर पालिक निगम, तन्वी हुड़ा, मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्ते दिकारी जॉक्टर अशोक अवध्या, संकट प्रबंधन समुह की सदस्य नरेंदर त्रपाठी भी उपस्तत थे पॉजिटिव मरीजों की दर घटी, रिकावरी रेट में हुई व्रधी, मुख्य मंतरी श्री चोहान ने बताया कि प्रदेश में पॉजिटिव मरीजों की दर लगातार घट रही है, मंगलवार को यह दर, बाविस दशम लव, साथ छे प्रतीशत थी, जो आज घटकर 21 दर में लगातार व्रधी हुई है, प्रदेश में कोर्ना की रिकावरी दर लगातार बढ़ रही है, गत तेविस अप्रेल को रिकावरी दर 80 दशम लव, 4 एक प्रतीशत थी, जो बढ़कर 81 दशम लव, 7-5 प्रतीशत हो गई है, इसके साथ रिकावर होने वाले मरीजों की स अंखिया में व्रधी हुई है, जो कल तक कुल 11,577 थी, आज 14,156 हो गई है, मुख्यमंतरी श्री शिवराद सिंग चोहान ने बताया कि प्रदेश की आक्टिव प्रकरण में आज पहली बार कमी देखने को मिली है, कल तक 94,276 आक्टिव प्रकरण थी, जो आज घट कर 92,773 हो गई है, मुख्यमंतरी श्री श्री शुहान ने बताया कि राजसरकार का प्रयास है कि सभी जिलों में आक्सिचन और इंजेक्शन का आवशक्ता अनुसार वित्रन किया जा सके, कोरना कर्फियू का कराय कड़ाई से पालन, मुख्यमंतरी शिवराद सिंग चोहान ने प्र रक्षा के लिए लिया गया निर्ना है, उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है, प्रदेश के लगभग 90% ग्राम पंच्रायते अपने गावों में कोरना कर्फियू लगाने का स्वयम संकल्प ले चुकी है, कुल कोरोना टू अभ्यान को दे प्रात्मिक्ता, मुख्यमंतरी श् शेत्रों में संक्रिमन दर अधिक है, वहां किल कोरोना अभ्यान दो चलाया जा रहा है, उन्होंने कहा कि संक्रिमन प्रभावित शेत्रों में माइक्रो कंटेन्मेंट शेत्रों घोशित कर संक्रिमन को वहीं रोक दे, सर्वे में संभावित मरीजों को तदकाल मैजिकल किट एवं साफधानी संबंदी ब्रोशर उपलब्द करवा कर होम आइसुलेट करा है होम आइसुलेशन एवं कोविट सेंटर्स हो सक्रिय आज तक 79,000 मरीज होम आइसुलेटर है प्रयास यह होना चाहिए कि मरीजों को अस्पिताल ले जाने की जरूरत नहीं पड़े मुख्यमंतरी श्री श्री शिवराद सिंग चोहान ने कहा कि रेमडिसेवर इंजेक्शन की उपयोग के लिए निरधारिट प्रोटोकॉल का पालन करा है अनावशक रूप से इंजेक्शन की मांग पर अंकुष लगा है इंजेक्शन उसे मिले जिसे जरूरत हो और उतनी जितनी आवशकता हो सप्लाई एवं वितरन की आन आवशक प्रती स्पर्धा की प्रवर्ती जिले नहीं रखे जितनी आवशकता हो उतना ही मांग रखे सभी संभाग में बनेगा बड़ा ओक्सिजन प्लांट मुख्यमंतरी श्री शिवराज सिंग चोहान ने कहा कि प्रती एक संभाग में अधिक्तन 6 मां में एक एक बड़ा ओक्सिजन प्लांट स्थापित किया जाए उसके लिए सांसू निश्चत करे पितंपूर में पुराने गैस प्लांट को सुधारा गया है जिससे 30 से 32 मिट्रिक टन ऑक्सिजन प्राप्त हो गया तह वहीं पर हॉस्पिटल निर्मान कराया जा रहा है ऑक्सिजन की आपूर्थी के लिए हम रेल, सडग और वायू मार्ग से जलूरी ऑक्सिजन प्राप्त कर रहे हैं इसके साथ ही भारत सरकार के साथ समनव्य कर आपूर्ती की प्रयाज जारी है साथ ही रणनेती बनाई गई है कि सभी मरीजों की सैंप्लिंग, टेस्टिंग और 24 घंटे में रिपोर्ट होम आइसोलेशन की नियमित मॉनिटरिंग, कोविट केर सेंटर की स्थापना और संचालन, अस्पितालों में बेट्स, ऑक्सिजन, इंजेक्शन और दवाओं की परियाब्त उपलब दिता, अधिक से अधिक लोगों का कोविट टीका करण कोरोना कर्फियों का कड़ाई से पालन, रोग प्रतिरोदक शम्ता में व्रधी की उपाय, जन जागरुकता, किल कोरोना अभ्यान और लक्षिय रखा गया है कि किसी भी कीमत पर संक्रिमन की चेन तोड़ना, जलों में पॉजिटिविटी दर की तेजी से घटना जहां जहां संक्रिमन अधिक है वहां माइक्रो कंटेंटमेंट एरिया बनाना, होम आइसोलेशन और कोविट के सेंटर में ही लोगों को स्वस्त करना, कोरोना कर्फियों में सक्ती बढ़ा कर लोगों का अनाविश्यक मूव्मेंट बंद करना, इल कोरोना अभ्यान का प्रतिरोदक शम्ता में व्रद्धी